आश्र जी भर के खाऊंगा, शीरा एक बार इस घर के बहु हो जाए, तो यहां का पानी पिना भी बंद हो जाएगा मेरी मानी अंकल तो जल्दी से शादी की तारीक तैख कर दीजे, क्यों भाईया? क्यों? तुझे क्या जल्दी है विकास की शादी की? गर में एक और अच्छी भावी आजाएगी अरे विकास, आओ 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 अगनी अगनी आशिरवाद लो भाईया भावी से रुक जाओ भाही पर कौने यह लड़की? भाईया यह मेरी पत्नी है पत्नी? इसको किसने पसंद किया इस घर की बहु बनने के लिए? और किसकी आग्या से तुमने शादी की? भायो और इतनी जल्दी और चूरी से शादी करने की जरूरत क्या थी तुम्हे? शादी के बाद तुम्हे अपनी भावी और भाईया की याद आई? उससे पहले यह नहीं सोचा कि हमारे भी कुछ आर्मान हैं, कुछ चाव हैं, कुछ कमिट्मेंट्स हैं, कुछ जिम्मेदारियां हैं हम तुम्हारी शादी द्वार का दास जी की बेड़ी से तैय कर चुके हैं इस बात की खबर है के नहीं तुम्हें? जी एक बार बात हुई थी शरीफ लोगों के लिए बात का एक बार हो जाना पत्थर पे लगीर की तरह होता है जब तुम्हें मालूम था कि तुम्हारी शादी शीला के साथ तैय हो चुकी है तो तुमने इस तरह हमसे बगार पूछे शादी करने के जुरुत कैसे की? ऐसे ही कुछ मजबूरी थे भईया तो क्या वो मजबूरी तुम अपनी भाविया मुझे नहीं बदा सकते थे? अरे क्या मर के थे हम लोग? क्या इसी दिन के लिए अपना खून पसीना एक करके पाला था तुम्हे? चले जाओ आँसे, डिकर जाओ सुनी सावित्री, तुम बीच में मत बोलो विकास, जले जाओ यहांसे और आएंदा कभी अपनी सुरत मत दिखाना जैसी आपकी मर्जी भईया चलो अगनी रुक जाओ विकास सावित्री देखिए, यह क्या कर रहे हैं आप घर आई लक्ष्मी को बहाद निकाल रहे हैं सुनीए, आज तक मैंने आपसे कुछ नहीं मांगा आज छोली पहला कर आपसे भीग बांगती हूँ बहु को क्रह प्रवेश कर लेने दीजी सावित्री सुनीए, अगर आपने मेरी बात नहीं मानी तो इनके साथ, मैं भी घर छोड़कर चली जाओगी भाबी ठीक कहती है भाईया, जो होना था वह हो गया अग गुस्सा थूख दीजे ठीक है जैसा तुम लोग ठीक समझो धन्राच, मेरा करजा उतारने का जल्जी से इंतिजाम करो कहो तो कोई जिराग बेज़ दू, घर बेज़के करजा उतार देना, समझे विने, जाओ, भाबी का स्वागत करो वाह, क्या मुबारक कदम पड़े हैं आते ही घर की बिकरी का अंतिजाम हो गया अभी तो पाउं रखे हैं जमने दो, फिर देखना ना तो ये घर रहेगा और ना इस घर में मुझे आने से रोकने वाले मेरा आशिरवत हमेशो तुमारे साथ रहेगा हम